नमस्कार स्वागत है आपका जस हिंदी टीवी पर मेरा नाम है नेहा शुक्ला और आप देख रहे हैं चर्चाद अच्रुद हर हबते हम इस कालक्रम में किसी सच की तलाश करते हैं वो सच राजनिती से जुड़ा हो सकता है अपरात की दुनिया से जुड़ा हो सकता है लोग के कल्यार से जुड़ा हो सकता है लेकिन आज जो सच हम तलाशने की कोशिश कर रहे हैं या फिर उसके जड़ों तक पहुँचन जो है रेप का शिकार होना पड़ा और लगभग वो आठ किलोमीटर तक चलती रही लोगों से मदद मांगती रही लेकिन समाज का एक भी नागरिक ऐसा सभन ही वहाँ पर मिला जो बच्ची को मदद करता सबने या तो कुछ पैसे थमा दिया या फिर उसे चलता कर दिया कहीं न कहीं यह जो स्थिति थी यह जो तस्वीरे सामने आई वो भारतिय समाज के नैतिक मूलियों पर बहुत गंभीर प्रशन खड़े करती है हमाई साथ देश की जानी मानी महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली लड़ाई चेडने वाली कारे करता जो चुकी है जगमती सांगवान किसी परिचे की मोहतास तो नहीं है लेकिन मैं अपने दर्शकों की जानकारी के लिए बता दू कि एड़वा जो एक संस्था है जो महिला अधिकारों के लिए आवाज समय समय पर उठाता रहता है उसकी वो वाइस प्रेजडेंट है खुद खिलाडी भी रह चुकी है बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ मैं जगमती सांगवान आपका चर्चद अत्रुत में धन्यवाद नेहा जी मैं सबसे पहले तो म महिलाओं को बाहर निकलने में डर ना लगे महिलाओं को चाहे वो कारिस थली हो या फिर जो शिक्षा की जगा हो या फिर अलग-अलग जहां पर भी महिलाओं का जो है बाहर निकलना होता है घर से वहां पर वो खुद को अस सुरक्षित ना महसूस करे इसके बावजूद मै मैं देखती हूं कि भारत में ये स्थिती बहतर होने की बजाए मुझे लगता है कि शायद बिगरती जारी है बलकि भयावा होती जारी है क्या मेरी इस सोच से क्या मेरे इस प्रश्ण से आप भी इत्तिफाक रखती है क्या आप भी इसी तरह से सोचती हैं बावजुद इसके क कहा नेहा अगर एक आबादी जो मैलाओं की है उसकी एक परत जो है उपर वाली जो बहुत खाते पीते बहुत ही धनी संपन परिवारों से आते हैं उनको अगर छोड़ भी दिया जाए कुछ मायनों में तो मैलाओं की आबादी का बड़ा तबका जो भारत का है वो ज्यादा स ज्यादा एस उरक्षित होता जा रहा है और जैसे अभी उज्जेन की घटना में आपने बताया और अनेकों घटनाई हैं आसल में जो आए दिन घटी थोरी हैं यहां पे और इसमें जो एस सुरक्षा है इसके कारणों को और इसमें क्या मतलब परिस्थितियां हैं उनको हमे आगे आना पड़ेगा चाहिए वो समाज है चाहिए सरकार है चाहिए वो समुदाए है सभी को मिलक के परियास करने पड़ेंगे तब ही जाके कोई बड़ा बदलाव जो है क्वालिटेटी चेंज जिसको कहते हैं वो आ सकता है वरना स्थीतियां जो है आज के दिन काफी खर पहले से पित्री सत्ता जो पैट्रियार्की है वो यहां पे बहुत ज्यादा मजबूत रही है और देश आजाद होने से पहले ही मनुस्मृति के आधार पे महिलाओं के प्रति ऐसी सोच रही है शुद्र दोल पशु और नारी ये सर्तारन के अधिकारी और यह जो मान सिकता है वो आजादी के बाद हमारे देश के अंदर जिस तेजी स्तेजगती से बदलनी चाहिए थी वो उस तरह से बदली नहीं है यह जो उन जैसे और भी जो नेता थे उस समय पे आजादी के आंदोलन का जो नेत्रता हो था उनकी कोशिशों से मतलब वोट करने का बराबर का अधिकार मिला और बाबा साब न तो महिलाओं को पुरा प्रॉपर्टी राइट मिले इसके लिए खुद अपना पद भी छोड़ दिया था किन होकर लेकिन उसके बावजूद वो जो महिलाओं की समानता के जो प्रावधा के साथ एंशोर किया जाना चाहिए था वो यहां पे शुरू से ही नहीं हुआ है और उसमें मतलब भले ही जो आजादी का हमारा स्वतंतरता संग्राम था उसका सबसे लोग प्रिया नारा ये था धन और दर्ती बटके रहेगी रात अंधेरी कटके रहेगी तो यह सक्तना थ आज तक 75 साल हो गए हमारे देश की आजादी को महिलाओं को जो है प्रोपर्टी राइट संपती में अधिकार नहीं है और ये जो सामाजिक आर्थिक जो संरचनाएं हैं हमारे यहां पे उनके अंदर गैर बराबरी जो है इस तरह से विशम्ता जो है इनिक्वालिटी जो है वो बिलकुल बदमूल है वहां पे और उसी की संगती में यहां पे फिर मान सिकता है जो बनी हुई है जी मैम आप तो जिस धर्ती से आती है हर्याना वो बेटियों के मामने में काफी बदनाम रहा वहां पर जो सेक्स रेशियो है वो देश का सबसे निम्न स्तर का सेक्स उसने कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं जो कि कन्या भून हत्या की जो समस्याइं है उस पर लगाम लगाने की कोशिश की गई जो खुद महां के मंतरी है स्वासमंतरी अनिल विज उन्होंने इस पर काफी बड़ा अभियान भी चलाया और काफी सुधार भी हो गया था बेटी आतावरन तयार करने को लेकर कि महिला निडर होकर ना सिर्फ शिक्षा का अधिकार हासिल करने के लिए बलकि अलग अलग अस्तर पर जहां पर राजनीती है क्यों ना आप तो बात महिला अरक्षन की होने लगी है राजनीती में इसलिए मैं समझना चाहूंगी कि हर्याना की जो भूमी है यहाँ पर कितना सुधार हुआ है दो टर्म हो चुका है बीजेपी की गवर्मेंट को देखे जब से बीजेपी की गवर्मेंट आई है तो यह ऐसुरक्षा जो है वो बढ़ती ही जा रही है क्योंकि बीजेपी जो है वो लगातार जो अपरादी है उनको संड्रक्षन देती आ रही है यहां के जो हर्याना की लड़किया है वो खेलों के अंदर सब से अच्छे प्रती भागा परदर्शन करती है मैडल जीत के लेकर आई ओलम्पिक्स के अंदर हर्स्तर पे लेकिन उनके साथ जो हर्याना के खेल मंतरी जो है उन्होंने महिला एफलीट कोच जो है हमारे यांके उसके साथ उस पे अटेंब्ट टू रेप किया उसने शिकायट की और हम महिला संगठ नोंने लगातार एक मह इने में साथ साथ जगह पर हम ठानों में बंद किये गए हमने ऐसा अंदोलन चलाया कि ऐसे मंतरी को जो मौल टर्पिचूड का जिसके उपर एक दावा है मुकदमा है उसको मंतरी तो से हटाया जाए ताकि महिलाओं के अंदर ऐस सुरक्चा की भावना ना हो लेकिन सरकार आज भी जब चार सीट हो चुका है संदीप सिंग वो मंतरी जो है आज भी उसको बैठाए हुए है दूसरी तरफ जो हमारी कुष्टी की ऑलंपियन के लाड़ी है ब्रजबूशन शेरन जो कुष्टी के अध्यक्स थे संक्याध्यक्स उन वो चार सीट हो चुके हैं वो अगस्त के दिन बिल्किस बानों के जो रेपिस्ट है गैंग रेपिस्ट उनको जो है सम्मान जनक तरीके से उनकी सजा जो है वो कम की गई उनको छोड़ा गया और इतना वर्णी फूल मालाई पैना के उनका स्वागत किया गया यह जो पूरी संद्रक्षन दिया जा रहा है अ वो पढ़ रहा है इससे एक तो परशाषनिक मशिनरी जो है वो यह संकेत लेती है कि मैलाउं की सुरक्षा कोई मायने नी रखती है दूसरा अपरादी जो है वो अपने आपको किसी भी तरह का कोई अंकुष होता है ना उससे निरंकुष महसूस करते है कि सरकार का हाथ तो म तो तुमारे उपर रहे गाई अगर आप बीजेपी के मतलब नेता है या उनके कोई लग्य भग्य है तो इस तरह से इस सरकार के आने के बाद सुरक्षा जो है वो जाना बड़ी है पिछले दो साल में NCRB का डेटा है कि 27% उसमें बड़ ओत्री हुई है बिलकुल आपने एक बहुत ही चिंता जनक सिती जो है हमारे सामें रखी है और हर्याना से ही देखा जाये जहांपर क्या परिसित्या बने हुई थी बेटियों की प्रती लेकिन जो नारे दिये गए थे उस नारों की धरातल पर हकीकत है वो बिलकुल विपरीत नजरा जिन ब या फिर उसके समर्थक हैं तो अगर बेटियों के खलाफ आप आरोपी भी हैं तो आप पर कोई ठोस कारवाई नहीं की जाएगी हमारे साथ जगमती सागवान जी बनी हुए मैं मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि हर्याना एक ऐसी धर्ती है जिसने हमारी बेटियों को जो है खेलने का पूरा का पूरा मौका दिया है और चैंपियंज जो है बड़ी बड़ी चैंपियंज जो है वो हर्याना की धर्ती से आती है लेकिन हमने देखा कि जंतर मंतर पर जिस तरह से देश की बेटियों को बहला पहलवानों को जिन्होंने हमारा नाम पूरी दुनिया में रौशन किया जब उन पर कोई विपदा आई कोई मुसीबत आई उनके शोषन की बात हुई तो फिर सत्ता पक्ष जो है वो खामोशी अक्तियार कर लेता है मैं यह समझना चाहती हूँ कि जमीन पर यानि की गाउं में जहासर निकल कर इन बेटियों ने पूरे मुल्क का जो है नकरात्मक जो है परिवर्तन आप देखती हैं और इसका परिवारों पर जो अपनी बेटियों को आगे बढ़ाने किस तरह की कोशिशे करता है उस पर क्या आशर आप देखती है देखे नेहा जब जंतर मंतर के उपर ये कुश्टी की लाड़ी आंदोलन कर रही थी और पूरा देश उनका साथ दे रहा था उस समय पे जब हम गाउं में गए हैं लोगों से बात की जो अपनी बेटियों को खेलने के लिए बेजते हैं आज अर्याना के अंदर अनेकों न पे वो जो पेरेंट्स थे उनके अभी भावक जो थे वो जो मतलब दिल मसोस के बैठे हुए थे कि अगर हम लड़कियों को खेलने के लिए बेजेंगे तो उनकी सुरक्षा का सवाल जो है वो बहुत बड़ा है क्योंकि ये तो ऐसी स्थीती होगी हमारे अर्यानाम जिसको पोलते है कि बाड़ खेत न खा मतलब है इटिंग दा फिल जिसको कहा जाता है जो खुद अड़ेक्स है एस्सेशेशन के जो खुद मतरी है जो प्रोटेक्ट करना चाहिए जिनको वही उनके बख्षक की तरह से तामने आ रहे थे तो बहुत ज्यादा उनके अंदर चिंता ती और एक डर का माहूल था बच्चियों के अंदर और दुर्भागे से सरकार के सामने ये मौका था कि अगर वो सही कानूनों को लागू करते हुए और बहुत फेरली इन अपरादियों ने जो भी अपराद किया था उसका उतना भर सजा कोई यह निया करा था कि फासी तो लेकिन कानून के हिसाब से जो भी बनता था अगर वो परक्रियाएं सही से की जाती तो एक संकेत यह बेजा जा सकता था कि लड़कियों के साथ और खास तरपर जो खिलारी लड़कियां हैं जो ज्यादा वल्नरेबल हैं उनके साथ कोई भी किसी तरह की बजशलूपी करेग यो निंसा करेगा तो उसको बक्षा नहीं जाएगा तो ऐसा संकेत अगर सरकार देती तो यह मौका था कि और भी ज्यादा लड़किया खेल के मैदान में उतरती लेकिन दुर्भागे से ऐसा नहीं हुआ सरकार जो है वो अपराद करने वालों को संरक्षन देती बचाती हु जैसे जो खिलारी लड़कियों के माता पिता है और स्वेम जो खिलारी लड़किया है उनका मनोबल गिरा हुआ है आज के दिन और यह देखिए कि हालत यह हो गई कि हमारी कुष्टी की खिलारी जो सबसे ज़्यादा मैडल लेके आती थी अब एशियन गेम्स हो रहे हैं तो वहां पे कोई अभी तक ऐसा वर्तावन भी नहीं लग रहा खुद और देख ब्रिजबूशन कहरें कि इस वार कोई मैडल नहीं आएंगे यह नहीं होगा अरे जिम्मेवार कौन है मैडल ना आने के लिए तो यह इस तरह का माहूल जो खराब किया गया है उसके उसकी मतलब जिम्मेवारी से सरकार और यह जो हमारे पदादिकारी है खेल संगों के खेल एसोसियेशन के वो उससे उस जिम्मेवारी से बच नहीं सकते और अभी भी जरूरत है अभी भी समय है कि जो कानूनी कारवाईया चल रही है उनके अंदर इन मंत्रियों को जब यह चार्ज हर्याना के तारशीट होने के बावसूद हर्याना ओलंपिक संके वो अधैक्स है आज भी तो क्या संकेत दे रही है सरकार तो यह जो रवया है इसमें मतलब ऐस रुक्षा की बावना जो उसको बढ़ाया है मैं एक मुझे याद आता है दो हजार बारा की दिसंबर में जो न सबी को है भारत के हर एक नागरिक को है उसके बाद ऐसा लग रहा था कि शायद बेटियों को आगे बढ़कर उनके उपर जो अत्याचार हुआ है उसे बोलने का उसे लोगों के सामने लाने का जो है साहस जो है यह बनाया गया है या फिर लोग उसका समर्थन कर रहे हैं कि आगे बढ़ो आप शिकायते करो हम आपका साथ देंगे निया की लड़ाई में लेकिन जब ऐसे ब्रिजभूशन शरन सिंग जैसे जो आरोपी कटगरे में सामने खड़े किये जाते है या फिर संदीप सिंग या फिर मैं राम रहीम को भी जिस तरह से बार-बार पर रोल मि क्या इस साहस को भी बहुत पीछे धकेला जा चुका है कि अब शायद इस तरह की आवाजें उठनी भी जो है वो कम हो जाएंगी सही कहा आपने कि जब निर्भया का कांड हुआ था हमारी देश के अंदर तो उस समय पे जो जस्टिस वर्मा का मैटी की रिपोर्ट आई थी उसके बाद उस रिपोर्ट की जो रिकमेंडेशन्स है जब वो लागू की गई तो उसके बाद काफी ज्यादा संख्याम है तो वो रिपोर्ट करने के लिए आगे आने लगी थी उनको होसला मिला था जिस तरह से पुरे पुरा देश उनके साथ खड़ा हुआ था और उसके फलस्वरूप मतलब सरकार के ऊपर दबाओ बनके उन्होंने कारवाया की थी लेकिन दुर्भाग्ये से आज वो वातावरन बिल्कुल उल्टा नजर आता है बले ही बीजेपी ने उसको भुनवाया उस वातावरन को बहुत हुए महिलाओं परत्याचार अब लाओ बीजेपी सरकार लेकिन बीजेपी सरकार आने के बाद जो उधारन मतलब पेश किये जा रहे हैं सरकार के दौरा वो एक से एक मतलब महिलाओं की गरीमा को किराने वाले हैं जिस दिन हमारे नए संसत भवन का उद्गाटन हो रहा था ठीक उसी दिन हमारी ओलंपियम जो खिलारी है उनको जनसर मंतर के ऊपर जिब वो न्याय की आवाज उठा रही थी तो उनको वहां पे सडकों पे गसीटा जा रहा था तो य इस तरह के जो द्रश्य है यह पूरा जो लोग महिलाओं की सुरक्षा के लिए महिलाओं जो आगे आना चाहती है अपने अधिकारों के एक्सराइज करने के लिए उनके मनोबल को तोड़ने वाले हैं यह और सरकार के उपर निश्चिक रूप से सवाल या निशान है कि उन मैम किसान आंदोलन के समय हमने देखा कि किस तरह से जो हर्याना की जनता है वो सच को सच और जूट को जूट बोलने से जो है परहेज नहीं करती है यही हाल हम देखते हैं कि जब बेटियों पर अत्याचार की बात होती है तो सामोहिक रूप से आगे बढ़कर जो है पंचा से मिलता है इसके बावजूद क्या मौजूदा सरकार पर प्रेशर नहीं बन पाया कि बेटियों की सुरक्षा से अगर आप कॉंप्रमाइस कीजेगा या फिर इसको अंदेखी करेंगे तो फिर आपको इसका खामियाजा मुगतना पड़ सकता है क्या ये भैस सरकार में खेल और परधान मंतरी इन मतलब आरोपित मंतरियों को बचा रहे हैं वो मतलब लॉजिक जो समझने का लॉजिक होता है उससे परेखी बात है कि कहीं पर कहीं सुत्र और जगों पे भी ना जुड़े हुए हो क्योंकि खुद ब्रिजबुशन कहा था कि मैं अगर मूप हो ल कुछी के बारे में बोल रहे होंगे अन्य था कोई भी राजनितिक पार्टी कोई भी राजनेता जो है इस हदक मतलब अपरादियों को बचाने के लिए जो जाता है उससे कई तरह के सवाल जो है उन खुद उनके बारे में भी खड़े होते हैं यहां पे इतने लोग मतलब के ऊपर उत्रे हैं हम खुद बता रहे हैं कि हमारे साथ किसान नेता खापंचायतों के नेता हम सब जो है जब संदीव सिंग से आरोपी जो योन इंचा के थे उन से 26 जनवरी को जब गंतन तर्दियों पे जंडा फैरवाया जा रहा था हम खुद सारे सड़कों पे थे मैम आपने हर्याना के बारे में तो कहा कि यहाँ पर जो जन भावना है वो बेटियों की सुरक्षा के लिए कहीं न कहीं एक जुट दिखती है लेकिन उज्जैन की जो तस्वीर आई है यह इसी जन भावना पर सवाल खड़े करती है मैम क्या वज़ा है कि उज्जैन में एक बारा साल की मासूम बच्ची को मदद के लिए कोई आगे नहीं आया बलकि उसको पचास सौ रुपे दे कर आगे बढ़ने को कहा गया या पिर किसे ने सोचा भी नहीं किसे लेकर पुलिस को ही खबर कर दी जाए कि एक बच्ची उसके सा इतना जगहने अपराद हुआ है तेखे नेहा हमारे यहां पे जो कानूनी व्यवस्था है उसमें जो आदमी आगे आता है कानून को मदद करने के लिए रिपोर्ट करने के लिए अपराद को उसको सो जंजटों में फसा दिया जाता है और लोग जो है वो खुद दरने और बचने लग जाते हैं ऐसी परिस्थिती के अंदर हाला कि दूर भाग्यपूर्ण है हमें जो सरकार की तरफ से जो जंजट खड़े के गए हैं कि जिन में आप उलजते हुए नजर आते हैं हमें उनके खिलाफ बोलना चाहिए और कोई भी इस तरह की पिडिता है उसके साथ होना चाहिए लेकिन हमें इनके अंदर भी लुक इंटू करना पड़ेगा कि रोज रोज आपको ठाने बुलाया जाएगा रोज रोज आपको पुलिस के चकर काटने पड़ेंगे और मतलब ऐसा वैवार होने लग जाता है कि जैसे हमने अपराद किया है दिलेरी दिखाने क के बजाए जो है तो यह परिस्थिती को बदलना पड़ेगा और दूसरा यह है कि बिलकुल लोकों को जो है वो अपनी जो बेटियां है उनके उपर उनों ने बंदिशें लगा के देख ली तमाम तरह की और लेकिन वो फेल हो रहा है वो जो स्ट्राटजी है उनकी स्ट्रा का है जाए वो खेलका है चाहे साइक यह एकला का है वही पर देश के शारियों को चार्चांड लगा रही है जी वो जो लड़कियां है आज अग्मिनिस्टरेशन कमूनिटी सबको उनके साथ खड़े होने की जरूरत है उनको बताने की जरूरत है पिछे हटना नहीं है इसी और कोई भी अगर उनकी साथ इस तरह की हरकते करता है तो उसका सरकार और पुलिस मशीनरी बले ही मतलब नोटिस ना ले लेकिन जनता भी उसका मुँ तोड़ जवाब दे सकती है इतना जन दबाव क्रियेट कर दे हम अपरादियों के उपर भी और दूसरों के उपर आज समय क कि यह मांग है अगर यह सोचते हो कोई कि जैसे उज्जानमर बच्ची के साथ हुआ या खिलाडी रड़कियों के साथ हो रहा है यह सारे इन को देखके पीछे कदम हटाने की जरूरत नहीं है पीछे पीछे रास्ता नहीं है रास्ता आगे है बस हमारे से चूप यह हुई ह कि हमने अपनी बेक्यों को हमेशा यही सिखाया कि सी दे जाना स्थी दे आना किसी से कोई मतलब नहीं रखना अब उनको यह भी सिखाना पड़ेगा कि कोई अगर आपके साथ बदसलूकी करता है कोई आपके साथ योणिंसा करता है तो अकेला मत समझना हम तुमारे साथ और अपराधियों को जो है, वो मतलब पीछे की तरफ दकेलना है, हमें पीछे नहीं जाना है, ऐसा बरोसा उन बेतियों को दिल्वाने की जरूरत है, चाहे वो उज्जेन का मामला है, चाहे वो दूसरी जगे की गटनाई है, क्योंकि बेतिया सब के घरों में है, और महिलाए जो है, वो नागरिक भी इस देश की, फिसेतर साल की आजादी के बाद, ये फालतु के नार्टक, अमरितमों, अक्साओं, इनके उपर जो फिजूल, खिर्ष्टिया और लफाजी की जाती है, इसकी बजाए उनको जो है, असल में हक देने चाहिए, अभी देखे, 33% के नाम लेकिन 33% आरक्षन लागू होगा, कब लागू होगा, वो कोई तारीख नीरा करें, कहरें, 2029 में देंगे, फिर वही 2024 की तुनाव से पहले ये कानून पास करने की क्या ज़रूरत है, मतलब आपको पोलिटिकल क्रेडिट लेना है, और मैलाओं का बेवफूफ बनाना है, ज लिमिटेशन की शर्ट लगा दी जाएगी, तो 2049 तक भी महिलाओं को कोई जो है, ये आरक्षन एक्सराइज करने का मौका नहीं दे सकता, ज़कि ऑल्रेडी परिसीमन जो है, वो 2026 तक वैलिद है, बिल्कुल, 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 मैं भी मैं समझूंगी कि महिलाओं के लिए जो परिस्तियाय है, वो कितनी अनुकुल है, हलाकि कई ऐसी डभी इचेपी कहानिया है, राजडीती में भी महिलाओं के शोशन की बाथ समय समय पर बाहर आ जाती है, बलकि राजस्थान से एक दो ऐसे मामले हैं, कुछ ऐसे हत्य प्रदेश की तमाम जितनी महिला आयोग हैं जो कॉंस्टिशनल यूनिट्स है इनको आप किस तरह से आगती हैं अगर अमरिकाल में भी यह अपने मकस्थ को पूरा करपाने में या पर कहीं उसके आसपास ही पहुँच पाने में नाकाम रह जाती है तो फिर क्यों इतना पैसा जो है इस पर लगाय जा रहा है या फिर खर्चा किया जा रहा है क्या आप इस पर कुछ कॉमेंट करना जाहेंगी? वो जो पैरामीटर तै किये गए थे, उनके अनुरूप नहीं की जाती, बलकि अपनी जो राजनीतिक जो लगी महिलाएं हैं, उनको अकमोडेट करने के लिए पार्किंग हाउस बना दिये जाते, ये NCW और स्टेट वेमन कमिशन जो है, और आज याना के अगर महिला कमिशन को देखें, जहांके लड़किया इतना ज्यादा आगे बढ़ चड़ के परदर्शन कर रही है, हर छेतर के अंदर, वहां पे महिला आयोग के अंदर केवल एक महिला बैठी है, पूरा उसके अंदर सारे सदस्य भी नहीं है, और वो जो महिला है, दुर्भाग्या की बात ये है कि we never heard her name before this, कभी उसका नाम तक सुनाई नी दिया महिलाओं के लिए काम करने के छेतर में, और इसलिए उन्होंने जब ये संदीव सिंग का मामला आया, और मुख्य मंतरी जो अर्याना के थे, उन्होंने तो सब से पहले इस मामले को संदीख बनाने की कोशिश की, कहा कि किस लड़की ना अनर्गल आरोप लगाए है, इसके आधार पे मंतरियों को थोड़ी अटाया जाता है, नहीं अटाएंगे, नहीं अटाएंगे, तो विदान सभा में भी स्टेट्मिन दे चुक है कि विपक्ष की कहने पर जी, हाँ, विदान सभा में भी उसके साथ साथ, और मतलब एक करेला, दूसरा नीम चड़ा, महीला आयोग की चेर परसन जो है, मैडम जी, उन्हों पहला बयान ये दिया, कि मैंने मंतरी जी से बात करी है, और उनके साथ बात करने के बाद लड़की, जूनियर कोच के दवारा लगाए गए आरोप, अविश्वस निये लगते ह ये उन्हों बोला, जबकि उनको शर्मानी चाहिए, कि मंतली से बात करने के जिम्मेवारी नहीं है तेरी, तेरे को जो पैसे दिये जारे है, वो लड़की से बात करो, लड़की के साथ खड़ी हो, उसका होसला बढ़ाओ, कि तुम तुमारे साथ क्या हुआ, जो तुम नही मिकता दी जारी की पहले, उसी से पूछ ले कि हाँ, तुमने ये किया, ये तो न्याय की शुरुवाती जो प्रक्रिया है मैं, इसी के साथ खिलवाड है, इसी का मजाग बनाया जागा है, बार-बार खिलवाड है नहा, अभी पानी पत्चो जिलाहा हरियाना का, वहाँ पे, मतलब खेतों के अंदर परवासी मजगूर जो है, वो रहते थे, ढानिया हैं वहाँ पे, तीन मैलाओं के साथ गैंग रेप हुआ, आठ-दस दिन पहले की बात है, तीन मैलाओं के साथ गैंग रेप हुआ, एक गरववती मैला थी, उसके पेट पर लासमारी, उसकी मौत हो है, वहाँ पे महिला आयोग जो है, वो पांच दिन बाद पहुचता है, ऐसी जगह के उपर, कि जहाँ पे इतना दर्दनाक और इतना शरमनाक वाक्या हुआ, महिलाओं के साथ है, बले ही वो परवासी है, तो लेकिन वो इस देश की भारत की बेटी है, जी, हाँ, वो सबसे तफ कंडिशन्स में इस देश के विकास के अंदर कंदे से कंदामिल आ रहे हैं, रात को आसमान के नीचे सोते हैं, खेतों के अंदर जाके, तो उनकी सुरक्षा पे अगर आप इस तरह की गैर जिम्यदाराना हरकते करते हैं, तो कोई जवाब दे ही नहीं होती है, और यह हा समाज का जो नैतिक मूल है, यह लास हुआ है, पतन की तरह बढ़ रहा है, लेकिन संसत की बात करूँ ही मैं, संसत में जब अविश्वास प्रस्ता विपक्षी दलों ने लाया और उसके दौरान चर्चा हो रही थी, मानने केंद्र मंत्र स्मितिरानी बहस में शामिल हो रही थी, और उन्होंने ऐसी बात की कि राहुल गांधी ने बहुत ही अभधर आचरंड किया है, उन्होंने आख मारी है, उसके बाद उस मामले का क्या हुआ, सभी बीजेपी सांसतों ने मिलकर जो है, शिकायत कर दी स्पीकर के साथ, लेकिन फिर क्या हुआ, उस कारवाई का कु या पिर अगर वाकई में आप सच्चे हो, तो उसकी सच्चा है, उसके ड़तीजे सामने लेकर आईए, जगमतीची देखिए, एक तो समरिती इरानी जो है, वो कलाकार रही है, वो तिल का तार बनाने के लिए बहुत मशूर है हमारे यहां पे, मतलब जब किसी बेबुनिया को काला पोतने को उतरती है, और अगर मतलब एक होता है कि आपकी इंटेंशन जो है, एक आपकी बात कहने के अंदाज के अंदर कुछ चीजे शामिल होती है, और एक होता है कि आप किसी महिला, पर्टिकुलर महिला की तरफ, कोई इस तरह का इशारा कर रहे हैं, कि जिससे उ उसको सिगनल गलत जा रहे हैं इस तरह के जो तो बिलकुल नहीं बक्षा जाना चीए उन चीजों के उपर चाहे उसमें राउल गांदी हो चाहे उसके अंदर मुद्धी हो लेकिन जो असल में जो मुद्धे हैं बिलकिस वानों पे समरिती इरानी न पंदरा अगस्त को जब उ इस देश का परदान मंत्री जो है आज तक वहां पे गया नहीं है समरिती इरानी न मुझ तक निकोला है उसके उपर यह जो खिलाडी लड़किया है जिस दिन इनको जंतर मंतर पे घसीता जा रहा था पुलीस वाले उनके हाथों पे पेट पे बूट की लात रख रहे थे उ जिए पर क्यों नहीं बोलती है वो यह तो आंख मारी संसद के अंदर कि इसी को मेरे खाल से तिलका ताड कहते हैं हाला कि हम कोई जिस माफ किजे का आख मारने वाला प्रकरण जो है वह बहुत पहले का है फ्लाइंग किस का आरोप लगा था जी आप लाइंग किस आप यू क नहीं रखते हैं और संसत की गरिमा का धिया बीजे पी कितना रखती है विदोड़ी कार्ण ने ये फिर से उजागर कर दिया है लेकिन मडिपुरका जिकर किया है अब भी तुड़ी वाले ना कि ये कितनी का मतल संसत की गरिमा के लिए चिंतितर तर्मी बोलती समरिती रानी जो है उनकी तो बात छोड़ी दीजिए उनका कोई वो मामला है इनी जिसको सीरियस नहीं लिया जाए लेकिन अफसोस इसलिए होता है माम कि बहुत ही ये नॉन पॉ उतंत्र राजनीती करेंगी जिस पर किसी का दबाब नहीं होगा और लोगों की अधिकारों के लिए खासकर आप महिला वर का प्रतिद्धित्व कर रहे हैं तो उनके अधिकारों पर कम से कम खुल कर बोलेंगे महिला आरक्षन पर ही जो जिस तरह से प्रावधान जोड़े जन्दगर्णा पर इसी मन इसके जरूत ही क्या थी अगर लाना ही था तो आप सीदे सीदे दे देते 2024 में शायद बीजेपी इसी आधार पर जी जाती लेकिन चलिए राजनीती को हटा कर मैं मरीपुर को समझना चाहती हूं मैं बहुत ही सवेधन शील मसला पता चला कि दो मह जावा नहीं है महिला सुरक्षा के प्रति अती भयावा है यह नहीं हाब कुछ सही कह रहे हैं आप यह देखिए कि उन महिलाओं के साथ है जो अशलीलता की गई नंगा करके गुमाया गया जिस तरह से उनके शरीर को छुआ गया जिस तरह से मतलब पूरे समाज में देखके उस चीज को शरम से सिर्थ जुकाना पड़ा कि वो इस देश के नागरी खंजाबे महिलाओं के साथ यह सुलूप होता है वहां पे मतलब है वो जो महिलाएं हैं वो कोई उन सेक्सुल अर्द से नहीं किया जा रहा था बलकि क्योंकि वो दूस एक समुदाए से सम्बंदिक ह इसकी वजह से उनको शिकार बनाया जा रहा था और यह जो बीजेपी की पॉलिटिक्स का यह क्रक्स है कि वो पूरे समाज को इस तरह से भी बाजित करते हैं कि वह वहां पे गरणा ही गरणा फैलती है मतलब सेक्सुल असॉल्ट से किसी के प्रति मतलब इस तरह की काम करना वो एक दूसरी बात है, लेकिन किसी के प्रती इतनी गरना आपके दिमाग में हो कि उस समुदाय को नीचा दिखाने के लिए उनकी मैलाओं को हत्यार बनाया जाए, ये एक अलग जगए है, और इसके लिए ये बिल्कुल आज के दिन भारतिय जनता पार्टी की जो राजनीती है, वो जन भलाई के कोई काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि महिंगा इतनी ज़्यादा बड़ी हुए, बेरोजगारी दो करार नोजवानों को रोजवानों को रोजवार देने का वाइदा करके आये थे, बेरोजगारी जो है, आज के दिन सिर्चर के बोल रही है इस देश के अ सोच है, वो भी विकसित होगी, वो भी विकास शील या फिर पाशाड काल की जो मानसिक सोच है, उससे प्रभावित्ता दिखती हो, मैं, क्योंकि एक सवाल, सबह बहुत ही सीमित रह गया है, शेश, तो मैं समझना चाहती हूँ कि कुछ दिनों के बाद ही, अब दुरगा कि हम अपनी बेटियों के साथ, अपनी घरेलू, घरेलू हिंसा भी NCRB की रिपोर्ट आई है, उसमें घरेलू हिंसा की जो भी इस्तिती है, वो भी पहले से बत्तर हो गई है, तो फिर ये समाज का जो दोहरा चरित रहे, आखिर सुधार आ भी सकता है, या फिर हम उमीद ही पाले, आपकी उमीद अगर बाकी है, तो किस आधार पर एक लाइन में सबजना चाहूंगी, क्योंकि समय समाप्त हो गया है, उमीद हमारी इस आधार पर बाकी है, कि हम जब इकठा हो के पूरा समाज और महिलाएं और परगतिशी लोग जब दबाव बनाते हैं, तो जैसे निर्भया कांड के बाद इस देश के अंदर सरकार जो है, वो कदम उठाने को मजबूर होई थी, इसी तरह से ये जो तानाशा है, बले ये सरकार, ये सम्विधान में आस्था नहीं रखती, मनुसम रितिमास्था रखती है, लेकिन ऐसे ऐसे जो तानाशा है, उनको भी जन दबाव जो है, वही जुका सकता है, और ये अच्छी बात है कि आज जन जो है, वो इनकी पूचालों को समझता नजरा रहा है, जैसे हर्याना के अंदर, नू के अंदर अभी इन्हों न कोशिश की थी, जैर फैलाने की, आपस में मुस्लिमों और इंदों को लड़वाने की लेकिन पूरे समाज ने इनको जो है, विलकुल नकार दिया एक सिरे से, कि आप हमारा जो भाईचारा है, जो इंसानी सद बावना है, उसको बरबाद करने पे तुले हुए हो, और हम आपके मनसुबे समझ चुके, इसलिए कोई हमारे से अपेक्ष्या मत रखना, हम अपने जो मेव भाई हैं, उन्होंने किसान अंदोलन में हमारा साथ दिया, और वो मतलब आजादी के अंदोलन में उन्होंने कुर्बानिया दिये, तो हम उनके साथ खड़े हैं, इसकी बजाए कि जो जलाविशेव का नाटक करने वाले, बिलकुल, यानि कि जो जन भावना है, इ सारे कारेक्रब में आने के लिए, बहुत-बहुत आभार आपका बैप, और अब दर्शकों से अज्रोध हैं, कि आपको अगर ये कारेक्रब अच्छा लगता है, तो आप फीडबैक देरा ना भूले, आप हमें info-adjust-broadcasting.com पर email भेज कर अपना सुझा भी भेज सकते हैं, और शिकायते भी भेज सकते हैं, नेहा-ajjust-broadcasting.com पर भी मुझे आपके emails का हर रोज इंतजार रहता है, आपसे अगले हपते होगी मुलाकार, धन्यवाद!